हाँ बेटा स्टार्ट करते हैं अपने लोग differentiation ऑफ किसका? differentiation ऑफ e की पावर x प्लस e की पावर मैनस x अपपन e की पावर x वाईनस e की पावर मैनस x कैसे करते हैं? सबसे पहले पेटा इसमें क्या लगाएंगे? quotient tool लगाएंगे, क्या लगाएं, quotient tool क्या होता है, differentiation of u upon b is equal to v, differentiation of u minus u differentiation of b upon v square, ये आपका quotient tool होता है, देखे, u a हो गया, b हो गया, तो कैसे करेंगे बिटा, सबसे बहले क्या लिखेंगे v, मतलब e की पावर x minus e की पावर minus x, differentiation of e की पावर x plus e की पावर minus x, minus e की पावर x plus e की पावर minus x and differentiation of e की पावर x minus e की पावर minus x अपॉन में क्या आएगा बिटा, e की पावर x minus e की पावर minus x का whole square अब आपके सामने यहां समझचा क्या आ रही है, कि e की पावर x and e की पावर minus x का differentiation होता क्या है सबसे पहले बिटा देखिए, since में differentiation of e की पावर x क्या होता है, e की पावर x होता है and differentiation of e की पावर minus x क्या होगा, minus e की पावर minus x क्या होगा, minus e की पावर minus x कैसे होता है, समझ लीजिए, मैं बताता हूँ आपको, देखिए बिटा, सबसे पहले बिटा लोग e की पावर x का differentiation लेकिन x की प्लेस पे क्या रहा है माइनस x आ रहा है इसी विज़े से differentiation माइनस x का करना पड़ेगा क्या ही कहानी एकी पावर माइनस x माइनस x पे डिफिरेशन करेंगे माइनस का 1 तो यह हो जागा माइनस एकी पावर माइनस x तो यह चीज़ आपने नोट कर ली clear है अब मैं यहाँ पे value पुट करूँगा तो देखी बिटा यहाँ पे e की पावर x माइनस e की पावर माइनस x इसका differentiation किया तो e की पावर x का differentiation क्या हो जाएगा e की पावर x आएगा and e की पावर माइनस x का करेंगे माइनस e की पावर माइनस x हो जाएगा फिर माइनस लिखेंगे e की पावर x plus e की पावर माइनस x e की पावर x का differentiation क्या हो जाएगा e की पावर x से ही रहेगा लेकिन माइनस e की पावर माइनस x इसका आएगा माइनस e की पावर माइनस x आजाएगा और एक minus यहाँ पर already दिया गया है क्या हो जागा plus e की power minus x Is that clear? फिर देखी बिटा नीचे क्या है? e की power x minus e की power minus x का whole square ठीक है? अब देखी बिटा यहाँ पर e की power x minus e की power minus x का whole square हो गया यहाँ पर e की power x plus e की power minus x का whole square हो गया upon मैं e की power x minus e-minus x-minus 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 x-minus-minus x-minus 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 x-min स्कार माइनस केंसल आउट, बी स्कार माइनस बी स्कार कैंसल आउट, माइनस टू भी, माइनस टू भी कहता होगे, माइनस के 4A भी, clear है, तो यहाँ पे देखी बेटा, यह मैंने यहाँ पे formula एप्लाई करूँ क्या है का माइनस के 4, A का मतलब E की पावर X, B का मतलब E की पावर माइनस X, अपॉन में E की पावर X, माइन E की पावर माइनस X का whole square, अब देखिए, बेस से में multiply हो रहा है, तो powers क्या हो जाएगी, add हो जाएगी, तो X, X में माइनस X को add करूँ हो, क्या है का 0, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस 4, E की पावर 0, E की पावर X, माइनस E की पावर माइनस X का whole square, तो देखिए, बेटा, E की पावर 0 करेंगे तो क्या value आगी, 1, तो 1 इंटू 4 किता हो जाएगा, माइनस 1 इंटू 4 क्या हो जाएगा, 4, माइनस 4 इंटू 1 करेंगे, नीचे भी function of X से, तो अपर लोग कोशन टूल लगाएगे, क्या होता है, differentiation of U upon V with respect to X, is equal to V, differentiation of U, minus U, differentiation of V, upon B square, तो यहाँ पे, E की पावर X, minus E की पावर minus X, differentiation of E की पावर X, plus E की पावर minus X, minus E की पावर X, plus E की पावर minus X, and differentiation of E-Key power x minus E-Key power minus x clear है, upon में E-Key power x minus E-Key power minus x होर स्क्वार आजाएगा differentiation और E-Key power x کیا होता है, E-Key power x ही होता है, लेकिन differentiation of E-Key power minus x क्या हो जाएगा, minus E-Key power minus x तो यहाँ पे इन दोनों का differentiation करना है, इन दोनों क्रना है तो ये तो same to same लिख दिया E की पावर X का differentiation E की पावर X and E की पावर minus X का differentiation क्या हो जागा minus E की पावर minus X clear है minus की place पे minus E की पावर X plus E की पावर minus X की place पे वही कब ही रखा यहाँ पे E की पावर X का differentiation E की पावर X हो गया अब E की पावर minus X का differentiation माइनस एक बार माइनस एका यहां और यहां यहां अगर इसको मानना है तो a minus b equal square, a plus b equal square तो इसको जब solve किये तो minus 4 a भी आता है तो मैंने minus 4 a का मतलब e की power x, b का मतलब e की power minus x मैंने यहाँ पे रख दिया, तो यहाँ पे multiply में power add हो जाएगे और base save होते हैं, तो e की power x plus e की power minus e की power x plus minus x करेंगे तो e की power 0 आजाएगा, और e की power 0 करेंगे तो क्या value आएगी 1, तो minus 4 into 1 करेंगे तो क्या आएगा, minus 4 और denominator जो आपका चल रहा था वही आएगा तो यह बेटा आपका क्या आगया, answer आगया Is that clear? I think आपको सौंच में आगा होगा, बहुत ही important question है, video को रोकिए और note कीजिए